केहू असही उदास ना होला, केहू असही उदास ना होला।
और अगर कोई भोजपुरी के प्रति अगर भोजपुरी भाषा के द्वारा भोजपुरी भाषा के ही अपमान करत बा, तो कहल जा सकेला कि वो अपनी माँ के अपमान करत बा। एमे
कि कितने देवता पितर मनौनी बाबू, तब तोहके जन्मौनी बाबू।
दोस्तों नमस्कार, मैं हूं अनमोल आनंद और आज मैं मौजूद हूं मऊ जनपद में। और मऊ जनपद में मेरा एक मुहिम चल रहा है मेरे चैनल के माध्यम से। भोजपुरी में जो अश्लीलता परोसी जा रही है चंद गायकों के द्वारा, तो उसको किस तरीके से ख़त्म किया जाए और पारंपरिक गीत को भी गा के और जो है आदमी एक ऊंचाई पे जा सकता है। तो इस संबंध में मैं आज मऊ में mahi mridul जी के यहाँ आया हूँ और mahi mridul जी से मैं कुछ बातें करना चाहूँगा और क्या कुछ इनका भोजपुरी पे जो है विचार है और ये किस तरीके से अपना विचार रखेंगे। तो आइए मैं देर न करते हुए इनसे मैं बात करता हूँ और इनका परिचय आपको दिलवाता हूँ। अब मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
प्रणाम, प्रणाम। आपके चैनल के सभी दर्शकों को मेरा प्रणाम।
सर, मेरा जो है एक मुहिम चल रहा है भोजपुरी और अश्लीलता।
जी भैया। जी।
तो आप चूँकि नए गायक हैं और उभरते हुए कलाकार हैं और एल्बम भी आपके काफ़ी और गाने जो हैं मार्केट में चल रहे हैं, तो आप जो नए कलाकार हैं जो मेरी मातृभाषा भोजपुरी को गंदा कर रहे हैं, तो आपको क्या लगता है कि ये जो है सही कर रहे हैं और इस तरीके से अगर जो ये आगे होता रहा तो मेरे भोजपुरी भाषा पे कितना प्रभाव पड़ेगा, तो आपका क्या कहना है?
जी, जी। देखिए, भोजपुरी हमनी के भाषा जौन है, कहा जाता है कि अपनी मातृभाषा अपनी माँ के समान होती है।
जी।
और अगर कोई यही भोजपुरी के प्रति अगर भोजपुरी भाषा के द्वारा भोजपुरी भाषा के ही अपमान करत बा, तो कहल जा सकेला कि वो अपनी माँ के अपमान करत बा। एमे कोनो शक, कोनो सं संदेह नइखे। काहे से कि अब चूँकि हमनी के भोजपुरी शुरू से ही इतना समृद्ध भाषा रहल हिय कि आस-पास में जैसे कि जहाँ-जहाँ भोजपुरी बोलल जाला, अपनी आप आज के समय में देखी तो भोजपुरी एक तरह से ग्लोबल हो चुकल बा। पूरे दुनिया में भोजपुरी बोले वाला, सुने वाला लोग बाना। लेकिन एकरी बीच में कुछ चंद लोग बा जेके शायद अच्छा ही लगेला वैसन चीज़ गावल, वैसन चीज़ सुनल, तो उनकी वजह से कुछ थोड़ा बहुत छोटा-मोटा इल्ज़ाम आवत रहेला हमनी की भाषा पे। लेकिन हमनी के भाषा बहुत आगे बा और शुरू से बा। बड़ा हम लोग के पूर्वजों का ये आशीर्वाद है, उन लोगों का एक, एक हमनी के थाती बा, हमनी के भाषा। एमे इतना सुंदर-सुंदर शब्द बा, दुनिया के सबसे मधुर भाषा कहल जाला एके।
त हमके लगत नइखे कि एसे बहुत ज़्यादा कोनो फर्क पड़े वाला बाटे, लेकिन जे छोटा-मोटा जइसन अगर क्षणिक लोकप्रियता खातिर अइसन कुछ गीत गावत बा, अइसन कंटेंट डालत बा, जेकरी वजह से हमनी के भोजपुरी के अपमान होत बा, तो ओकरी प्रति बड़ा सख्त कार्रवाई भी होखे के चाही। उस उस शासन और प्रशासन के भी तरफ से होखे के चाही। और सबसे ज़्यादा निवेदन हमार बा जे हमार भोजपुरी सुने वाला दर्शक लोग बा कि आप लोग जे अच्छा गावत बा, जे अच्छा करत बा, ओ कलाकारन के अपना दिल से खूब प्यार दी। और अइसन अगर छोटा-मोटा जे केहू लोग बा जे भोजपुरी के प्रति अपन बड़ा छोटा मानसिकता के वजह से मतलब बड़ा खराब-खराब गाना गावत बा, ओकर पे का कहल जाए, नाम लिहल ठीक नइखे केहू के, तो ओ ओ चीज़ के अवॉइड करे लोग।
जी, बिल्कुल। इस समय जो कभी कभी जैसे आप हम लोगों को भी देखने में आता है कि अ, किसी की भी बहन, किसी की भी बेटी बेटी होती है, तो किसी संगर की सिंगर की बेटी है, किसी गायक की बेटी है, तो अगर कोई गायक किसी बेटी का नाम लेके गा रहा है, किसी की पत्नी का नाम लेके गा रहा है, तो ये कहाँ तक अ, उचित है?
जी, जी, जी। अरे उ आपन-आपन संस्कार होला जौन उ लोग अपनी गाना में देखा देला कि हम वो परिवार से बिलोंग करत बानी जहाँ हम इहे कुल सिखले बानी।
बिल्कुल।
ते में बहुत कुछ कहला के जरूरत नइखे भैया, इ एके एके समाज ना कभी एक्सेप्ट कइले है ना कभी आगे एक्सेप्ट करी।
जी, जी। तो जैसे आप जो है अ, एक नए सिंगर हैं, नए गायक हैं, तो आप जो है किस तरीके की गायकी करते हैं और आप जो है अ, किस तरीके से आगे गायकी करेंगे? मेरे चैनल के माध्यम से अ, दर्शक जानना चाहते हैं कि आगे आपकी क्या गायकी रहेगी और क्या आप भी अश्लीलता परोसने की कोशिश करेंगे या अ, नहीं परोसेंगे?
नहीं, आप यूट्यूब पे, आप गूगल पे mahi mridul हमार नाम सर्च कर लेब और देखब कि कैसन गीत बाना सब तक।
जी। बिल्कुल।
हमारे जल्दी एगो गीत रिलीज भइल बा माई करके, जौन हफ्ता भर अबे होत बा और एक लाख से ज़्यादा लोग हमरे चैनल ऑफिशियल चैनल पे देखले बा, प्यार देले बा। तो शुरू से हम ई प्रयास में बानी कि भोजपुरी अपनी लोगन खातिर मनोरंजक गीत लेके आवल जा, लेकिन अब ऐसन ना रहे जेकर कोनो लिमिट ना रहे, जेकर कोनो सीमा ना रहे, ओमे हम कुछ भी बोल दी, कुछ भी गा दी, गारी गा दी तो ई कोनो गाना भइल, कोनो गीत संगीत तो भइल नहीं। तो एकरी वजह से हम ये चीज़ के बहुत दूर रही ना, बहुत अवॉइड करी ना। अच्छा गीत संगीत लेके आवे कि जेमे मनोरंजन भी रहे और ऐसन भी गीत जरूर आवत रही जिनसे हमनी के समाज के कुछ सार्थक संदेश भी मिले भैया।
जी, जहाँ तक हमको लगता है कि जो नए अ, उभरते हुए कलाकार हैं, चट्टी चौराहे पे जो स्टूडियो खुल गई है और कहीं कोई गाया और गा के उसको जो है अपने हिट होने के लिए या वो मतलब रातों रात स्टार बनने के चक्कर में कुछ भी, तो हमें तो लगता है कि उनको संगीत का कोई ज्ञान नहीं होता है।
जी। जी, जी। हम्म, हम्म। नहीं, अब तो एगो नया फैशन शुरू हो गइल बा ना <laughs> कि लोग कहीं से भी कुछ भी उठत बा, जेकरे दिमाग में जौन खुराफात होत बा उहे गा के नेट पे डाल देत बा।
जी।
ए ए कुल चीजन पे अब का कहीं, कुल त बड़ा मतलब बहुत दूषित मानसिकता है भैया, इस पे कुछ कहने लायक नहीं है।
चलिए ठीक है, थोड़ा सा आप जो है आपकी अ, गीत
जी।
जो भी आप पॉपुलर रही हो, जो अच्छी हो, जो आप अ, दर्शकों को मेरे सुना सकें, तो एक मेरे चैनल के माध्यम से थोड़ा-सा एक गीत गुनगुना दीजिए।
जी। नहीं देखें गीत त हम अपने हमके 2018 में हम अपन पहिला गाना हमार रिलीज़ भइल भैया। तो 2018 के बाद से अभी लगातार गावते बानी। लेकिन कुछ गीत अइसन होला जौन आपकी हमरे गावल बहुत गाना बाटे, लेकिन कुछ गाना अइसन होला जौन अपने दिल के बड़ा करीब होला। तो दो लाइन हम वो आप लोग आपके आपके चैनल के थ्रू जितना लोग देख रहल बा सबके हम समर्पित कर रहल बानी।
बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल।
एगो गीत हम गौले रहनी नरसिंह राही जी के, बड़ा अ, वरिष्ठ गीतकार बने अपने भोजपुरी के।
केहू असही उदास ना होला, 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 जबले कुछ बात खास ना होला, जबले कुछ बात खास ना होला। प्यार पूजा ह सौदा मती करिहा, एहिमा कंचन क बास ना होला, केहू असही उदास ना होला। रास ना आवे पिजड़ा सोना के, रास ना आवे पिजड़ा सोना के, जबले पंछी आकाश ना होला।
ये भोजपुरी गज़ल हमारे यूट्यूब पे हमारे चैनल पे मौजूद बा।
जी, जी। और आप जैसे अभी बता रहे थे कोई आपका एक अ, भक्ति या माँ करके कोई गाना आ रहा है, जो अभी आने वाला है शायद।
एक आप लोग नहीं आ गइल बा जी।
आ गया है, मार्केट में आ गया है, तो थोड़ा-सा वो भी मेरे दर्शकों को बता दीजिए, सुना दीजिए।
जी जी। हाँ, माई जौन गीत हमार आइल बा, हमरे पिताजी जैसे हम संगीत सीखनी सर संजय पांडे जी उनके लिखल बाटे।
जी। जी।
और चूँकि अब अब आप देख रहल होखब कि हमनी के गाँव में तो अबे फिर भी ठीक बा, शहर में वृद्धा आश्रम खुल गइल बा, जहाँ पे लोग अपनी माँ के, अपनी पापा के, पिता लोगन के ले जाके छोड़ देत बा, चाहे वो लोग अपनी मजबूर होके चल जात बा।
बिल्कुल। हुँ।
वो विषय पे हम एगो गीत गौले बानी गौले बानी माई, जिनमें कि ई दर्शावल गइल बा कि हमनी के देश कहल जाए कि श्रवण कुमार के देश है भैया।
बिल्कुल।
आज ऐसन स्थिति आ गइल बा कि हमनी के देश में ऐसन घटना रोज आप देखत होगा टीवी पे, पेपर में सुने के देखे के मिलत बा। तो वही के विषय पे हम गौले बानी कि एक जानी माई बाड़ी, जब उनकर बेटा बड़ा बहुत बड़ा हो गइल बाने और अपनी माँ के घर से बाहर निकाल देत बाने, तो का कहत बाड़ी, कहत बाड़ी अपनी बेटा से,
कि कितने देवता पितर मनौनी बाबू, तब तोहके जनमौनी बाबू। तोहके कनिया मंगौनी, तोहके हर दुल्हन मंगौनी, सूरज चांद की तरह, सूरज चांद की तरह, काहे मारा तारा हमरा के आन की तरह, काहे मारा तारा हमरा के आन की तरह।
पूरा गाना यूट्यूब पे उपलब्ध बा। हम आपके चैनल के माध्यम से जितना लोग दे- दर्शक लोग देखत बा, जे सुनत बा, उनके बड़ा दिल से धन्यवाद देब। काहे से कि एक हफ्ता में हमार छोटा सा भी चैनल बा जौन ऑफिशियल शुरू भइल बा और ऊपर एक लाख से ज़्यादा लोग एके देखले बा गीत के।
बिल्कुल, अपने चैनल का जैसे दर्शक देखना चाहे तो अपने चैनल का क्या नाम है और क्या सर्च करेंगे तो आएंगे, तो ये भी बता दीजिए।
जी, mahi mridul आप सर्च करब यूट्यूब पे या गूगल पे तो हमरे ही नाम से चैनल बाटे और पे कुल गाना उपलब्ध बा। तो आप लोग से निवेदन बा कि आप लोग अच्छा जे गावत बा, अच्छा जे संगीत गीत संगीत लेके आवत बा, जे हमनी के भोजपुरी भाषा के मजबूत करे खातिर एक भी कदम बढ़ावत बा, तो ओकर आप लोग दिल से साथ दी, खूब प्यार दी।
एक बार और मैं थोड़ा सा मतलब जो अश्लील गा रहा है, आप उन गायकों को क्या कहना चाहते हैं, क्या संदेश अपने तरफ से, चूंकि आप नए हैं तो नए हैं तो नए कलाकारों को, उभरते हुए कलाकारों को भोजपुरी को अश्लील करे तो एक बार लास्ट में क्या संदेश देना चाहते हैं आप अपने तरफ से?
जी। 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 अब हम लोग के का कहीं भैया, ये कह सकी ना कि ऐसन गीत आप लोग बजाओ गावत बानी, अब का का सुने के मिलत बा, तो एक बारी गावे से पहले ही जरूर सोच लेब कि जब ई गाना आपके घर में, आपकी घर में भी माँ बहन बेटी लोग होइबे करी, जब ये लोग सुनी तो आपके कैसन लागी, तो ई बात जरूर सुन के एक बार सोच के गावे के चाही। केहू के घर में केहू की बेटी पर केहू की बहन पर गावल तो ये तो गीत संगीत ना, ये तो गाली गलौज होला जाला ना भैया।
जी जी।
तो हाँ, ओके बहुत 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 उसे दूर रहे के चाही, काहे से कि अच्छा काम करके भी अपन नाम अपन सम्मान बनावल जा सकेला। जी।
बिल्कुल। तो ये थे उभरते हुए कलाकार mahi mridul जी, और ये इनके पिताजी जो हैं एक संगीतकार भी हैं और इनके स्टूडियो भी है और एक बहुत पुराने राइटर भी हैं। तो ये इनके द्वारा ऐसा संस्कार दिया गया है कि ऐसे ये गंदी गीतों को लेके ये मार्केट में नहीं आते हैं। तो आप नए कलाकार हैं, मेरे चैनल के माध्यम से मेरा भी अनुरोध है कि आप इस तरीके के अश्लील गाना ना गाएं और एक नए यंग लड़के और एक गायक जो उभरता हुआ गायक है, तो इससे आपको सीख लेनी चाहिए कि इनका जो है किस तरीके का जो है इनका व्यवहार है, चाल चलन है और इनको जो घरेलू शिक्षा दीक्षा होती है किस तरीके से दी गई है कि ये ये भी चाहते तो व्यूज के लिए, पैसे के लिए अश्लील गाना परोस सकते थे, लेकिन इन, इनका जो है इस तरीके का संस्कार नहीं है। तो आप भी अपने संस्कार को जो है चेंज करिए और बदलाव लाइए और अपने गतिविधियों पे ध्यान दीजिए और गंदा गाना ना गाइए, ताकि जो है हमारे भोजपुरी मातृभाषा को गं, गंदा और अपमानित कोई करे बाहर में और न कोई बनाए, न गंदी नज़र से देखे। तो अभी तक दर्शकों को जो है अंत तक वीडियो देखने के लिए और इनके साथ जो है अ, हमको देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
प्रणाम।